Welcome to Dream KBC GK. दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका Dream KBC GK YouTube channel पे। दोस्तों दोस्तों आप सब लोग कैसे हो? उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर झारखंड राज्य से संबंधित जनरल नॉलेज के झारखंड जीके के पूरे 50 क्वेश्चन, 50 से भी ज़्यादा क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आए हूँ। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, नॉलेजेबल लगता है, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नंबर विनती रहेगी, आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो वीडियो अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। क्वेश्चन वन, झारखंड राज्य का कौन सा जिला साइंस सिटी के नाम से जाना जाता है? झारखंड राज्य का कौन सा जिला साइंस सिटी के नाम से जाना जाता है? तो इसका उत्तर है रांची। झारखंड में रांची को साइंस सिटी के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर टू, झारखंड का सबसे बड़ा खनन क्षेत्र कौन सा है? झारखंड का सबसे बड़ा खनन क्षेत्र कौन सा है? तो इसका उत्तर है धनबाद है, झारखंड का सबसे बड़ा खनन क्षेत्र। Question number three, very very important question, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। झारखंड राज्य का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? झारखंड राज्य का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो इसका उत्तर है राष्ट्रीय राजमार्ग 33, नेशनल हाईवे 33 है झारखंड राज्य का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग। क्वेश्चन नंबर फोर, झारखंड राज्य की उपराजधानी है। झारखंड राज्य की उपराजधानी कौन सी है? तो इसका उत्तर है दुमका है झारखंड राज्य की उपराजधानी और कैपिटल रांची है। क्वेश्चन नंबर फाइव, झारखंड का प्रथम बिजली घर कहाँ स्थापित किया गया था? झारखंड का प्रथम बिजली घर कहाँ स्थापित किया गया था? तो इसका उत्तर है तिलैया में स्थापित किया गया था झारखंड का प्रथम बिजली घर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, तिलैया जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थापित है? तिलैया जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थापित है? तो इसका उत्तर है बराकर नदी पर स्थापित है तिलैया जल विद्युत परियोजना। क्वेश्चन नंबर सेवन, झारखंड का सर्वाधिक वनाच्छादित वाला जिला कौन सा है? झारखंड का सर्वाधिक वनाच्छादित वाला जिला कौन सा है? तो इसका उत्तर है चतरा जिला है झारखंड का सर्वाधिक वनाच्छादित वाला जिला। क्वेश्चन नंबर एट, कोडरमा बिहार के किस जिले को स्पर्श करता है? झारखंड का कोडरमा जिला बिहार के किस जिले को स्पर्श करता है?
तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है नवादा। तो कोडरमा बिहार के नवादा जिले को स्पर्श करता है, तो इस क्वेश्चन का आंसर नवादा आएगा। और कोडरमा जिले की सीमाएं बिहार में गया और नवादा तथा झारखंड में गिरिडीह तथा हजारीबाग से लगती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर नाइन, झारखंड का विंध्यन चट्टानी समूह होने का एकमात्र स्थान कौन सा है? तो इसका उत्तर है सोन घाटी है, झारखंड का विंध्यन चट्टानी समूह होने का एकमात्र स्थान। क्वेश्चन नंबर टेन, झारखंड का राजकीय पक्षी कौन सा है? झारखंड का राजकीय पक्षी कौन सा है? तो इसका उत्तर है कोयल है, झारखंड का राजकीय पक्षी। क्वेश्चन नंबर इलेवन, झारखंड का राजकीय पशु कौन सा है? झारखंड राज्य का राजकीय पशु कौन सा है? तो इसका उत्तर है हाथी है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, झारखंड की सबसे छोटी नदी कौन सी है? झारखंड राज्य में बहने वाली सबसे छोटी नदी कौन सी है? तो इसका उत्तर है बराकर नदी है, झारखंड की सबसे छोटी नदी। Question number thirteen, very very important question है ये, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। झारखंड में लोकसभा की कितनी सीटें हैं? झारखंड में लोकसभा की सीटें कितनी है? तो इसका उत्तर है चौदह है, झारखंड में लोकसभा की सीटें। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, झारखंड में राज्यसभा की सीटें कितनी है? तो इसका उत्तर है छः है, झारखंड में राज्यसभा की सीटें छः है, लोकसभा की सीटें चौदह है। Question number fifteen, important question है ये, झारखंड में विधानसभा की कितनी सीट है? झारखंड में विधानसभा की सीटों की संख्या कितनी है? तो इसका उत्तर है एटी टू है, झारखंड में विधानसभा की सीट है और एक मनोनीत है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, झारखंड की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? झारखंड राज्य की पहली महिला राज्यपाल कौन थे? तो इसका उत्तर है द्रौपदी मुर्मू थी, झारखंड राज्य की पहली महिला राज्यपाल। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, झारखंड के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? झारखंड राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो इसका उत्तर है बाबूलाल मरांडी थे, झारखंड के पहले मुख्यमंत्री। क्वेश्चन नंबर एटीन, झारखंड का राजकीय फूल कौन सा है? झारखंड का राजकीय फूल कौन सा है? तो इसका उत्तर है पलाश है, झारखंड का राजकीय पुष्प, राजकीय फूल। Question number nineteen, very very important question है ये, झारखंड झारखंड का राजकीय पेड़ कौन सा है? झारखंड राज्य का राजकीय पेड़ कौन सा है? तो इसका उत्तर है साल है, झारखंड का राजकीय पेड़। दोस्तों यहाँ पे आप जैसे जैसे आप आगे आगे जाएंगे वैसे वैसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आते रहेंगे। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, और हमारा वीडियो आपको अच्छा लगता हो, आपको हेल्पफुल लगता हो तो अदर फेसबुक या व्हाट्सअप के स्टडी ग्रुप में से शेयर कीजिए ताकि कोई ज़रूरतमंद स्टूडेंट को ये वीडियो हेल्पफुल हो। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पे नए हो, पहली बार हो, तो दोस्तों आपको नंबर विनती रहेगी आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना।
झारखंड का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? Question number twenty, important question है ये। झारखंड का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका उत्तर है पंद्रह नवंबर को हर वर्ष झारखंड का स्थापना दिवस मनाया जाता है। Question number twenty one, Jharkhand की राजकीय मिठाई कौन सी है? झारखंड की राजकीय मिठाई कौन सी है? तो इसका उत्तर है दुधोरी है झारखंड की राजकीय मिठाई। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, क्षेत्रफल में झारखंड का देश में कौन सा स्थान है? क्षेत्रफल में झारखंड का देश में कौन सा स्थान है? तो इसका उत्तर है पंद्रहवां स्थान है क्षेत्रफल में झारखंड का देश में। Question number twenty three, Jharkhand की मुख्य फसल कौन सी है? झारखंड की मुख्य फसल कौन सी है? तो इसका उत्तर है चावल और धान है झारखंड की मुख्य फसल। Question number twenty four, Jharkhand राज्य की सबसे लंबी नदी का क्या नाम है? झारखंड राज्य की सबसे लंबी नदी का क्या नाम है? तो इसका उत्तर है दामोदर नदी है, झारखंड में बहने वाली सबसे नदी है, सबसे लंबी नदी। Question number twenty five, Jharkhand के किस नगर को स्टील नगर के नाम से जाना जाता है? झारखंड के किस नगर को स्टील नगर के नाम नाम से जाना जाता है? तो इसका उत्तर है जमशेदपुर को इस्पात नगरी या स्टील नगर के नाम से जाना जाता है, टाटा नगरी नगरी भी कहते हैं। Question number twenty six, very very important question है, जमशेदपुर को और किस नाम से जाना जाता है? तो टाटा नगर के नाम से जाना जाता है जमशेदपुर को। Question number twenty seven, Jharkhand की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? झारखंड की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो इसका उत्तर है संथाल जनजाति है झारखंड की सबसे बड़ी जनजाति। Question number twenty eight, Jharkhand की सबसे पुरानी जनजाति कौन सी है? झारखंड की सबसे पुरानी जनजाति कौन सी है? तो इसका उत्तर है सबर जनजाति है झारखंड की सबसे पुरानी जनजाति। Question number twenty nine, किस राज्य से अलग होकर झारखंड एक अलग राज्य बना था? किस राज्य से अलग होकर झारखंड एक अलग राज्य बना था? तो इसका उत्तर है बिहार से अलग होकर झारखंड एक अलग राज्य बना था। Question number thirty, Jharkhand की सीमा कितने राज्यों की सीमा से लगती है? तो इसका उत्तर है पांच राज्यों की सीमा से लगती है झारखंड की सीमा। यहाँ पे उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, बिहार, छत्तीसगढ़ और पश्चिम बंगाल झारखंड के पड़ोसी राज्य है। ये पांच राज्यों के नाम आपको याद रखना है। तो झारखंड की सीमा किन राज्यों से लगती है? उत्तर प्रदेश, बिहार, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल। Question number thirty one, किस शहर को झारखंड का शिमला कहा जाता है? किस शहर को झारखंड का शिमला कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका उत्तर है रांची को झारखंड का शिमला कहा जाता है। Question number thirty two, झरनों का शहर झारखंड के किस शहर को कहा जाता है? झरनों का शहर झारखंड के किस शहर को कहा जाता है? तो इसका उत्तर है रांची को कहा जाता है झरनों का शहर। Question number thirty three, Jharkhand के किस क्षेत्र को खनिज भंडार कहा जाता है?
झारखंड के किस क्षेत्र को खनिज भंडार कहा जाता है? तो इसका उत्तर है दामोदर घाटी क्षेत्र को खनिज भंडार कहा जाता है झारखंड में। Question number thirty four, Jharkhand का वह कौन सा जिला है जहां महिला साक्षरता सबसे अधिक है? झारखंड का वह कौन सा जिला है जहां महिला साक्षरता सबसे अधिक है? तो इसका उत्तर रांची जिला है जहां महिला साक्षरता सबसे अधिक है। Question number thirty five, Jharkhand का प्रथम साहित्यिक उल्लेख कहाँ मिलता है? झारखंड का प्रथम साहित्यिक उल्लेख कहाँ मिलता है? तो इसका उत्तर ऐतरेय ब्राह्मण में पुंद्र नाम से मिलता है झारखंड का प्रथम साहित्यिक उल्लेख। Question number thirty six, Jharkhand के प्रथम अशोक चक्र प्राप्तकर्ता कौन थे? झारखंड के प्रथम अशोक चक्र प्राप्तकर्ता कौन थे? तो इसका उत्तर रणधीर सिंह थे झारखंड के प्रथम अशोक चक्र प्राप्तकर्ता। Question number thirty seven, Jharkhand की प्रथम अंतर्राष्ट्रीय महिला अंपायर कौन है? झारखंड की प्रथम अंतर्राष्ट्रीय महिला अंपायर कौन है? तो इसका उत्तर आश्रिता लाकड़ा है झारखंड की प्रथम अंतर्राष्ट्रीय महिला umpire. Question number thirty eight, Jharkhand के उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? झारखंड के उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो इसका उत्तर विनोद कुमार गुप्ता थे झारखंड के उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश विनोद कुमार गुप्ता, नाम आपको याद रखना है। Question number thirty nine, Jharkhand के प्रथम मुख्य सचिव कौन थे? झारखंड के प्रथम मुख्य सचिव कौन थे? तो इसका उत्तर बी एस दुबे थे झारखंड के प्रथम मुख्य सचिव। Question number forty, very very important question है, झारखंड के प्रथम आरक्षी महानिरीक्षक कौन थे? झारखंड के प्रथम आरक्षित महानिरीक्षक कौन थे? तो इसका उत्तर है शिवाजी महान केरे। शिवाजी महान केरे नाम आपको याद रखना है, जो झारखंड के प्रथम आरक्षी महानिरीक्षक थे। Question number forty one, Jharkhand लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? झारखंड लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसका उत्तर फटिक चंद्र हेम्ब्रम। फटिक चंद्र हेम्ब्रम झारखंड लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे। Question number forty two, Jharkhand के प्रथम विधान के विधानसभा की प्रथम नामांकित सदस्य कौन थी? झारखंड के विधानसभा की प्रथम नामांकित सदस्य कौन थे? तो इसका उत्तर है जोसेफ पंचेली गालस्टिन। जोसेफ पंचेली गालस्टिन थे झारखंड के विधानसभा के प्रथम नामांकित सदस्य। Question number forty three, Jharkhand आंदोलन के सूत्रचार सूत्रधार कौन थे? झारखंड आंदोलन के सूत्रधार कौन थे? तो इसका उत्तर जे बर्थोमन। जे बर्थोमन थे झारखंड आंदोलन के सूत्रधार। Question number forty four, Jharkhand के प्रथम महिला कैबिनेट मंत्री कौन थे? झारखंड के प्रथम महिला कैबिनेट मंत्री कौन थे? तो इसका उत्तर है जोबा मांझी थे झारखंड के प्रथम महिला कैबिनेट मंत्री। Question number forty five, Jharkhand के प्रथम लोकायुक्त कौन थे? झारखंड के प्रथम लोकायुक्त कौन थे? तो इसका उत्तर है लक्ष्मण उरांव थे। लक्ष्मण उरांव झारखंड के प्रथम लोकायुक्त थे। Question number forty six, Jharkhand के प्रथम परमवीर चक्र विजेता कौन थे?
झारखंड के प्रथम परमवीर चक्र विजेता कौन थे? तो इसका उत्तर अल्बर्ट इका। तो अल्बर्ट इका झारखंड के प्रथम परमवीर चक्र विजेता थे। क्वेश्चन नंबर 47, झारखंड के प्रथम अशोक चक्र विजेता कौन थे? झारखंड के प्रथम अशोक चक्र विजेता कौन थे? तो इसका उत्तर है रणधीर वर्मा थे झारखंड के प्रथम अशोक चक्र विजेता। Question number 48, very very important question है, झारखंड में पहाड़ों की रानी के नाम से मशहूर है कौन है? झारखंड में किसे पहाड़ों की रानी कहा जाता है? तो किस स्थान को झारखंड में पहाड़ों की रानी कहा जाता है? तो इसका उत्तर है नेतरहाट। तो नेतरहाट जो झारखंड का सबसे ठंडा स्थान है उसे पहाड़ों की रानी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 49, गंगा नदी झारखंड के कौन से जिले में बहती है? झारखंड का एकमात्र जिला कौन सा है जहां गंगा नदी बहती है? तो इसका उत्तर है साहिबगंज में बहती है गंगा नदी। Question number 50, very very important question है ये, झारखंड राज्य में सबसे अधिक कौन सा सेल पाया जाता है? झारखंड राज्य में सबसे अधिक कौन सा सेल पाया जाता है? तो इसका उत्तर है आर्कियन सेल पाया जाता है झारखंड राज्य में सबसे अधिक Archaean shale. Very very important question है ये। क्वेश्चन नंबर 51, झारखंड के कौन सी नदी किकट नदी के नाम से जान मशहूर है? झारखंड की कौन सी नदी किकट नदी के नाम से मशहूर है? तो इसका उत्तर है पुनपुन नदी किकट नदी के नाम से मशहूर है। क्वेश्चन नंबर 52, चा-, चांडिल जल विद्युत योजना, तो चांडिल जल विद्युत विद्युत योजना किस नदी पर है? तो इसका उत्तर है स्वर्ण रेखा नदी पर है चांडिल जल विद्युत परियोजना। क्वेश्चन नंबर 53, झारखंड की कौन सी जनजाति में एक पत्नी विवाह प्रचलित है? झारखंड की कौन सी जनजाति में एक पत्नी विवाह प्रचलित है? तो इसका उत्तर है उरांव। झारखंड की उरांव जनजाति में एक पत्नी विवाह प्रचलित है। तो दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो समाप्त होता है। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारी चैनल पे नए हो दोस्तों, आपको नम्र विनती रहेगी आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों हमारे Dream KBC GK का फेसबुक पेज भी है, आप हमारा फेसबुक पेज लाइक कर सकते हो, ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। हमारे Dream KBC GK का व्हाट्सअप चैनल भी आप टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो। अगर हमारे वीडियो आपको अच्छे लगते हैं, हेल्पफुल लगते हैं, नॉलेजेबल लगते हैं तो अदर सोशल मीडिया साइट पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगो तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।